92.7 big FM पर आप सुन रहे हैं बिग टॉकीज, मशहूर फिल्म क्रिटिक और ऑथर भावना सोमाया के साथ।
नमस्कार, मैं हूं भावना सोमाया और आप सुन रहे हो बिग टॉकीज 92.7 big FM पर। हमारे आज के मेहमान हैं इस हफ्ते की नई रिलीज Pyaar Ka Punchnama के तीन नए उभरते एक्टर्स और तीन हीरोइंस। उनके नाम क्या है, वो कहाँ से आए हैं, वो खुद अपना परिचय देंगे। तो शुरुआत करते हैं आपसे सनी। Pyaar Ka Punchnama करने से पहले क्या कर रहे थे, कहाँ थे, कैसे मिली फिल्म?
हाँ जी, मेरा नाम है सनी और मैं बॉम्बे से हूँ। मेरी शुरुआत सीरियल से हुई थी। मैंने कसौटी ज़िंदगी की किया था, फिर मैंने ब्रेक ली, फिर I worked on myself, फिर मैंने आकाशवाणी की लव सर के साथ, साथ ही साथ हमने फिर Pyaar Ka Punchnama 2 की, जिसमें बहुत बहुत खुश हूँ मैं। That's it and I am here.
Okay, आप?
जी, मेरा नाम ओमकार कपूर है और मैं न्यू एंट्री हूँ Pyaar Ka Punchnama 2 में। मेरा बैकग्राउंड थोड़ा सा ऐसा रहा है कि मैं as an actor, child actor रहा हूँ बचपन से। तो कुछ फिल्में की हैं जो शायद कुछ लोगों को पता हो, कुछ को ना पता हो। जैसे मासूम थी, 1996 में रिलीज़ हुई थी, जिसका एक गाना बड़ा हिट हुआ था, छोटा बच्चा जान के। जी, तो मैं वही बच्चा हूँ। और उसके बाद काफ़ी फिल्में की थी।
वाह,
<laughs> Thanks. तो उसके बाद काफ़ी फिल्में की, लाइक जुदाई, जुड़वा, हीरो नंबर 1, घूंघट, चाहत, मेला। फिर था कि एजुकेशन पहले कंप्लीट की जाए, पेरेंट्स का डिसीजन था, तो एजुकेशन कंप्लीट की। और उसके बाद पता था कि वापस इसी चीज़ की तरफ इंक्लिनेशन है, एक्टिंग की तरफ ही। तो फिर से वो जर्नी शुरू हुई मेरी, और ये अब मेरी सेकेंड इनिंग्स है, तो इस फिल्म से मैं वापस अपना डेब्यू करने जा रहा हूँ।
Thank you. आप बताइए। You are the Kartik of that long monologue scene.
Ji ma'am, ji.
Ji,
ji ma'am, मैं इससे पहले 3 फिल्में कर चुका हूँ। Pyaar Ka Punchnama में भी मैं था एंड एक आकाशवाणी फिल्म थी जो लव सर ने डायरेक्ट की थी, और एक कांची फिल्म थी सुभाष जी ने डायरेक्ट की थी, उसमें भी मैं लीड था। तो जी आप मिले, आपने <laughs> Yes, Yashraj वगैरह जो आपने बात की।
मैं आपको मिली हूँ। मैंने I called you good looking boy. जी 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 जी, बताइए।
तो ये 3 फिल्में की हैं इससे पहले। और लव सर को मैंने, मतलब मैं कॉलेज में इंजीनियरिंग कर रहा था एंड 20 साल का था मैं जब Pyaar Ka Punchnama 1 मैंने की। और उस टाइम मैं ऑडिशंस के लिए ढूंढता रहता था इधर उधर, क्योंकि हम सभी बाहर, मतलब इंडस्ट्री के बाहर का हूँ, तो मैं वहाँ से ऑडिशंस ढूंढता था। फेसबुक में एक वॉल पोस्ट मिल गया था कास्टिंग डायरेक्टर का मेरे को, सर्च मारते मारते उसमें विक्की सिडाना जी जो हमारे कास्टिंग डायरेक्टर है, उसमें Pyaar Ka Punchnama का उनने बोला था कि मैं एक लीड लड़के को ढूंढ रहा हूँ, तो वो मैंने रिप्लाई किया था। वहाँ से कहानी शुरू हुई। 6 महीने ऑडिशंस वगैरह चले, Pyaar Ka Punchnama हैपेंड। उसके बाद आकाशवाणी हुई, उसी फिल्म से मिली, और कांची मिली, और Pyaar Ka Punchnama 2।
Before I go to the girls, तीनों लड़के की कहानियां सुनकर तीन नई बातें जानने को मिली। एक कि सनी जो है मुंबई का लड़का है और मुंबई के लड़के के लिए फिल्म डायरेक्टर या स्टूडियो पर जाना थोड़ा सा आसान हो जाता है।
जी।
ओमकार जो है वो चाइल्ड स्टार रह चुके हैं और आमतौर पे हमारी फिल्म इंडस्ट्री में कहते हैं कि जो चाइल्ड स्टार सक्सेसफुल रहे हैं वो आगे चलकर हीरो सक्सेसफुल नहीं होते हैं, मगर अभी ये जिंक्स ब्रेक हो रहा है। और कार्तिक जो इंजीनियरिंग छोड़कर शो बिजनेस में आए और वो भी फेसबुक पे उनको एक कास्टिंग डायरेक्टर का नंबर मिलता है, तो इसका मतलब ये है कि भगवान जब आप पर मेहरबान होता है तो कहीं से भी कोई भी दरवाज़ा एक न्यू कमर के लिए खुल सकता है। तो यहाँ पर लिसनर्स को हम थोड़ा सा टाइम देते हैं कि वो PKP2 के बॉयज़ के नाम और उनके काम को याद करें। बॉयज़ अपने बारे में बता चुके हैं।
जी।
अब मैं लड़कियों से बात करूंगी और देखूंगी कि लड़कियों की कहानियां कितनी दिलचस्प है या मनोरंजन करती है।
अब हमें बनानी पड़ेगी।
जी, कौन पे? हाँ, या
जी, मेरा नाम नुसरत भरूचा है, मैं बम्बई से ही हूँ।
जी,
मैंने एक्टिंग बहुत सालों पहले शुरू की थी, सनी के साथ, सनी के जैसे ही। I also started with TV only पहले, <laughs> सनी के जैसे साथ में। मैंने कुछ <laughs>
नहीं, साथ है तो भी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप दोनों खुश हो तो हम भी खुश हैं।
तो टीवी किया था पहले बहुत स्टार्ट में, फिर कुछ फिल्में भी की, उसमें से कुछ बहुत अच्छी थी और कुछ ठीक ठाक थी। लव सेक्स और धोखा की थी दिवाकर के साथ, जो I think मेरी सबसे एक मार्किंग फिल्म नहीं होती कि अब लोग देख रहे हैं कि हाँ आप आए हो, वो पहली स्टार्टिंग मार्क थी। बट वो क्रिटिक्स में, लाइक इंडस्ट्री वाइज। उसके तुरंत बाद प्यार का पंचनामा की, एंड सडनली जो एक ऑडियंस और जनता का एक प्यार नहीं होता, वो सडनली देखने मिला कि now they recognise मी। हालांकि कैरेक्टर नाम से ज़्यादा जानते थे, रियल नाम इतना <laughs> नहीं पता था लोगों को। बाबू। <laughs>
और अभी क्या बुलाते हैं?
अभी I think इस फिल्म के बाद चीकू बुलाएंगे होपफुली, क्योंकि इसमें चीकू है। तो PKP 1 के बाद आकाशवाणी किया कार्तिक और सनी के साथ, फिर अब PKP 2, तो इतना शॉर्ट एंड स्वीट जर्नी।
ठीक है,
हाय, मेरा नाम इशिता है और मैं दिल्ली से हूँ। मैं लंदन में अपने मास्टर्स करी थी और दिल्ली वापस छुट्टियों के लिए आई हुई थी। मेरे फैमिली भी दिल्ली की है और वहाँ पे ऐसा कुछ हुआ कि मैंने पोर्टफोलियो करवा लिया। मेरी फैमिली बिल्कुल बिजनेस फैमिली है and nowhere in my family is connected to this industry. But portfolio करवाया, उसके बाद थोड़े बहुत मॉडलिंग कुछ महीने करी थी कि ये फिल्म का ऑफ़र आया और वो भी ऐसा आया कि मैं बॉम्बे विजिट करी थी क्योंकि पापा ने स्ट्रिक्टली मना कर दिया था कि नहीं जाना है, किसी को जानते नहीं हो। उसी दौरान मुझे विक्की सदाना जी जो कास्टिंग डायरेक्टर है वो मिले। उन्होंने मुझे बोला ऑडिशन के लिए आओ। मैंने ऑडिशन किया, वापस दिल्ली चली गई। 10 दिनों बाद फ़ोन आया कि मैं लॉक हो गई हूँ। तो ऐसे मैं PKP 1 के लिए कास्ट हुई।
So hi everyone, I am Sonnalli Seygall and मैं कैलकाटा से हूँ और मैं बॉम्बे आई थी एक्चुअली मिस इंडिया का रनर अप खिताब जीतने के बाद, और मैं अपने इंटरनेशनल पैजेंट के लिए प्रिपेयर करने के लिए आई थी। सो उसके बाद मैंने बहुत मॉडलिंग की, टीवी कमर्शियल्स किए, so mainly modelling modelling modelling. Acting as such किया नहीं था, थोड़ा बहुत थिएटर किया था। और Pyaar Ka Punchnama की जो एक इंटरेस्टिंग चीज़ है जो मुझे अभी भी याद आती है and I can literally relive it is मुझे उसके ऑडिशंस हो रहे थे। फिर ऑडिशन का मुझे एक दिन कॉल आया और मैं उस टाइम जुहू में रहती थी और मैं तैयार व्यार होके audition के लिए, लाइक कुमार मंगत की फिल्म है तो मैं रेडी वेडी होके पूरा अपना in my best I went and Juhu circle तक पहुंचने के बाद कॉल आता है कि वो कैंसिल हो गया, अब वो जो ऑडिशन थे वो चले गए, तो आप वापस जाओ। तो मैं मायूस होके घर आ गई। उसके बाद कोई कॉल नहीं, और मैंने ऐसा भी सुना कि उनकी कास्ट लॉक हो चुकी है। उसके बाद मैं बैंगलोर फैशन वीक कर रही थी और मुझे कास्टिंग डायरेक्टर का कॉल आया कुछ 2 हफ्ते के बाद कि आज आ जाओ ऑडिशन के लिए। I said अब तो मैं बैंगलोर में हूँ। He said नहीं नहीं, उनको आज ही कास्ट लॉक करनी है, आप आज ही आओ। I said मैं फैशन वीक छोड़ के कैसे आ जाऊँ, like it's prior commitment. So I said मेरा कल ख़त्म हो रहा है, कल आते ही मैं डायरेक्टली आ सकती हूँ। So that's what happened. मैं लैंड की, घर गई, जिस कपड़े पिकअप किया and I went and literally उसी रात को मुझे फाइनल कर दिया and next day I was on board. And I remember पूरी रात मेरी मम्मा कैलकाटा में थी, मैं उनके साथ फ़ोन पे थी, डिस्कस की, like it just happened so fast. So yeah कि मम्मा ये फिल्म मिल गई है, ये मैं कर रही हूँ। So by next day I was on board and here I am.
अभी मैं देख रही थी जब तीनों लड़कियां बात कर रही थी ना, लड़के इतने ध्यान से सुन रहे थे जैसे पहली बार ये कहानियां सुन रहे हैं।
<laughs>
अच्छा लग रहा था।
और जब लड़के बात कर रहे थे तो लड़कियां बहुत चिल्ड आउट थी कि उनको
हमें सब पता है
आप नहीं, आपने बोला था ना इनको कि थोड़ा ब्रीफ में बताइएगा अपने बारे में,
तो सब मालूम है। और वो
मतलब
तो हम रुके थे कितनी देर तक बताती रहेंगी अपने बारे में, क्योंकि चलती
हमने बनाई नहीं है कहानियां, ये सच है।
लड़के ज्यादा सुनते हैं,
जाती चलती जाती चलती जाती
बट गर्ल्स टॉक ना, लड़कियाँ।
मतलब लड़के ज्यादा सुनते हैं, आपने ये कह दिया।
तो हम बस चुप हो जाते हैं और
नहीं, मैंने देखा कि लड़के बहुत ध्यान से सुन रहे थे और दिलचस्पी ले रहे थे लड़कियों में, और लड़कियां जो है अपना आंसर परफेक्ट होना चाहिए ऐसे ध्यान दे रहे थे।
Thank you.
तो फिर हमारी कहानियां बेटर हुई।
नहीं नहीं, बॉयज़ की कहानी भी काफ़ी इंटरेस्टिंग थी। और अभी फिल्म की कहानी जानूंगी मैं आप लोगों से। ऑफ स्क्रीन और ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री आप सबके बीच में और ख़ास तौर पे अपने हीरो और हीरोइंस के साथ।
भूखे पेट इंटरव्यू दे रहे हैं।
अच्छा मुझे बताओ इसमें किसकी हीरोइन कौन है, how is the
sir
ये मेरी है।
pairing?
हम साथ ही बैठे हैं, मैम हम साथ ही।
नहीं नहीं ऐसे नहीं, सनी के साथ है सोनाली, ओमकार के साथ है इशिता और कार्तिक के साथ है
कार्तिक नुसरत।
नुसरत।
नुसरत। अच्छा अभी बताओ कि I all just friends या कुछ और है या कोई अलग पैर के साथ किसी का कुछ चक्कर है, बता सकते हो?
नको।
मैं तो एकदम चिल्ड आउट हूँ, मैं तो बता सकते हो। नहीं नहीं बता दो,
जी ऐसा जी
बताओ भाई,
एक बहुत लंबी।
बता दो यार,
बता दो यार।
अब एक दूसरे का बताएं या
बहुत
बता
एक दूसरे का
अच्छी।
दो यार,
बताएं?
जी, ये सवाल तो हमें आपसे पूछना चाहिए कि आपकी तीसरी है साथ में,
बता दो।
वही तो, अगर अब तक कुछ होना होता तो हो नहीं जाता था फिर।
वो तो है, लेकिन वैसा
वैसे बोला जाता है लड़के लड़की फ्रेंड्स नहीं होते, बट एक्चुअली हम बहुत अच्छे दोस्त।
नहीं नहीं नहीं, मगर आप अपनी हीरोइन के साथ ज़्यादा दोस्त हो या किसी और की हीरोइन के साथ?
एक्चुअली दूसरी वालियों के साथ।
पहले मैं अपनी हीरोइन के साथ दोस्त हूँ, फिर मैं दूसरी के
जी जी, फिल्म का प्रेमाइस ऐसा है कि लड़के ज्यादा आपस में घुलते मिलते हैं और लड़कियां आपस में घुलती मिलती हैं, कुछ ऐसा था।
नहीं, ऐसा है कि लड़के आपस में घुलते मिलते हैं, लड़कियां तो घुलती मिलती ही नहीं है।
नहीं, जो प्यार का पंचनामा था
जी
हाँ,
उसमें तो लड़कियों ने लड़कों की बैंड बजाई थी,
जी।
बैंड बजा दी थी।
जी।
ठीक है। तो अभी Pyaar Ka Punchnama 2 में क्या लड़के लड़कियां की बैंड बजा रहे हैं?
हाँ
I wish,
नहीं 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 नहीं, आए हाँ।
और हमसे वादा यही किया गया था, एटलीस्ट मुझसे तो, I am sure इन दोनों से भी पहले पार्ट में, कि ये वाली कर लो जिसमें गालियां खा लो सबसे, नेक्स्ट पार्ट में हम आपके साइड से कहानी बनाएंगे।
but ऐसा नहीं होता है। हाँ,
हाँ,
तो मैं तो एक्साइटेड ले आई थी ये PKP 2 हमारे साइड से, but never mind.
because men are liars and a director is a man, इसलिए।
And manipulators and manipulators.
We are not liars.
ठीक है, he won't cast you. अगली फिल्म में नहीं करेंगे, चलेगा। ओके
नहीं, मगर ये आपको लगता है कि ये फिल्म का मैसेज क्या है सेकंड वाले का?
जी। मैम, the thing is relationship में कैसे लोगों की लड़ाइयाँ होती है, लेकिन उसको सीरियस वे में नहीं बट फनी वे में दिखाया गया था। ऐसा कुछ मैसेज नहीं दिखा रहे हैं कि आप रिलेशनशिप मतलब खतरा है या इसमें मत पड़िएगा। वो बस हंस रहे हैं, बेसिकली अपने ऊपर ही हंस रहे हैं।
अब जो इक्वालिटी जो वुमेन क्लेम करती है कि ना इक्वालिटी होनी चाहिए, इक्वालिटी मिलने के बाद जो वो एक उस चीज का अनड्यू, कुछ लड़कियां आप बोल सकते हो रिलेशनशिप्स में जो कुछ लड़कियां इक्वालिटी का एडवांटेज उठाती हैं।
और बेचारे लड़के तो कितने भोले हैं।
अरे नहीं नहीं नहीं, गलत पॉइंट था, मैं भी
गलत पॉइंट था ये, ऑलरेडी रिएक्ट कर चुका।
<laughs> कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
इक्वालिटी में हमेशा हारेंगे अपन।
बट एक फनी मैसेज है हमारी फिल्म का, social message, love is injurious to health.
<laughs> Good one. किस किस जोड़ी को लव से क्या क्या इंजरी हुई है? Pyaar Ka Punchnama 2 के एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच नहीं, 6 यंग गुड लुकिंग एक्टर्स। अच्छा, अभी जोड़े में बात करेंगे तो आप सनी और सोनाली ये बताओगे कि आपके हिसाब से आपका जो पेयरिंग है वो रिश्ते में क्या प्रॉब्लम है और क्या सोल्यूशन निकलता है?
जी, ये दो का एक जोड़ा।
मैं आपको इतना बता सकता हूँ कि मतलब आपको तो पिक्चर देखनी पड़ेगी, मैं इतना बता सकता हूँ कि मुझसे इनके मम्मी पापा बहुत काम कराते हैं।
कोई प्रॉब्लम नहीं है।
मतलब ऐसी हालत आ जाती है कि अंडे भी नहीं छोड़ते, वो भी लाने पड़ते हैं।
<laughs>
मतलब बस घूमते जाओ इनको लेके इधर उधर उधर, और ये हमेशा यही है कि बस काम कराने के लिए रखा, लगता ही नहीं मैं बॉयफ्रेंड हूँ।
अच्छा, सेकंड पेयर ओमकार और इशिता, आपका क्या प्रॉब्लम है पिक्चर में आपकी गर्लफ्रेंड से?
जी जी जी, I think जो ठाकुर और कुसुम का ट्रैक है, जो हमारे कैरेक्टर्स के नेम है, मतलब they are modern couple, both are independent people, we both have a respective job. I think rest Ishita will speak about it.
ji. अच्छा इशिता, आपने देखा कि ओमकार बहुत फेयर है, अपनी ओर से थोड़ा बताया, फिर अपनी पार्टनर को पूरा चांस देते हैं, ऐसा नहीं कि मैं ले लूं।
जहाँ तक, हाँ जी तो मैम तभी तो मुझे तभी तो मुझे लगता है
हाँ, क्यों?
Equality.
कि ठाकुर कुसुम की <laughs> एक
इक्वालिटी।
Equality.
तोता मैना की जोड़ी है, बहुत प्यार है एंड एवरीथिंग is perfect, लेकिन फिर उस परफेक्शन में कहाँ से पंचनामा हो जाता है, उसके लिए तो आप मूवी देखिए आगे।
अरे वाह।
हाँ।
अच्छा, अभी कार्तिक और नुसरत बताएंगे।
शुक्रिया।
फर्स्ट पार्ट से इस पार्ट में मेरा रोल बहुत अलग है। I think एक कॉन्शियस डिसीजन ये भी था क्योंकि हमारी कपल और पेयरिंग सेम है, तो ये ना हो जाए कि लोग पिछले वाले से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाएं, you know they can't accept these new ones. So इसलिए थोड़ा सा कहानी तो अलग ही थी, बट कैरेक्टर्स का भी जो एक बेसिक टोन है, नुआंस है, बात करने का ढंग है, वो सब कुछ बदला है इस बार। मेरा कैरेक्टर चीकू नाम है मेरा film. Life is like a party for her. मतलब वो सुबह उठती है, वो तैयार होती है, उसका दिन है shopping, nail spa, party, clubs, दोस्त, ये उसकी ज़िंदगी है। उसके बीच ये आ जाता है बहुत हैंडसम सा, बहुत केयरिंग सा, and he accepts everything about her life. तो she really loves him.
fantastic.
वो अपनी खुद की चीकू लैंड में जीती है। तो not just with him, I think उसके और दोस्त भी अगर आप पूछे तो उसको उनकी दुनिया भी नहीं पता होगी। रास्ते पे चल रही होगी, पीछे से कोई हॉर्न मार रहा होगा तो उसे पता नहीं कि वो खड़ी है इसलिए हॉर्न बज रहा है। वो उल्टा घूम के बोलेगी कि नॉइस पोल्यूशन कर रहे हो आप।
जाहिर है कि ये 6 एक्टर्स बहुत ही ज़्यादा मस्ती के मूड में है। ये मूड जारी रखेंगे हम लौट कर भी। कार्तिक से जानेंगे कि उनकी पहली फिल्म की रिलीज पर थिएटर में उनके साथ क्या हुआ था। पता नहीं आप लोगों को याद है कि नहीं याद है, प्यार का पंचनामा, जिसमें सारे एक्टर्स नए थे, प्रोड्यूसर नया था, डायरेक्टर नया था, और इसके बावजूद फिल्म सुपरहिट थी।
यंग, हाँ।
50 डेज वो थिएटर्स में थी और अच्छे खासे, ऐसे भी नहीं कि लगवा के रखी है, लगी हुई थी <laughs> और चल रही थी।
जी।
तो एक विजिट के दौरान एक कपल था और अंकल थे, बहुत एजड थे काफ़ी, एंड मतलब मेरे नाना नानी सपोज सामने आ गए, उनने वो फिल्म देखी हो, एंड जो नाना जी थे वो मेरे पास आके उनने हक किया मेरे को और बोला तो बिल्कुल मतलब जो मेरी भड़ास थी ना अंदर की इतने सालों की, सब मैंने देख लिया, आज की मेरे को लग रहा था मैं बोल रहा हूँ।
अरे वाह।
<laughs> सो मतलब वो चीजें जब आती है ना कि एक फिल्म देख के आपको जब ऑडियंस में से कोई इंसान ऐसे बोलता है
वाह। नहीं, और जो भी पेरेंट्स है या नाना नानी है वो भी तो कभी जवान थे, तो अभी तो मैं जवान हूँ।
जी कभी जवान थे, हाँ
और ये फिल्म आई ही नहीं है ऐसी फिल्म, तो वो भी इतने सालों बाद कह रहे हैं कि यार अब आई है ऐसी कोई film.
हाँ, ये पर्सपेक्टिव नहीं आया।
Ji ji जी।
So that age also connect.
अभी एक आखिरी राउंड है, आपको अभी लाइन में बताना है कि आप इस फिल्म से क्या एक्सपेक्ट करते हो अपने करियर के लिए और आगे आप क्या करना चाहते हो। किसी का भी नाम बोलूंगी मैं बीच में।
रैपिड फायर इसलिए।
मुझे हमेशा से फिल्मों में भले ही छोटा रोल हो, बट ऐसा रोल करना था जहां लोग याद रखे कि ये लड़की थी, इसने ये किया। होपिंग कि इस फिल्म के बाद एक ऐसा स्पेस आ जाए जहां मुझे मेरे तरह का काम ऑफर हो।
ओमकार।
जी, मैं मानता हूँ this film will capture just 30% I would say the potential of me as an actor. There is lots more to come. ये फिल्म मुझे वहां जरूर ले जाए जहां मैं अपने आप को पूरी तरह खोल सकूं।
सोनाली,
एक तो प्यार का पंचनामा बहुत बड़ी हिट थी, बट एज एन एक्टर मैं ज़्यादा उस चीज़ पे इनकैश नहीं कर पाई।
सनी,
बहुत पॉजिटिविटी है, बहुत जिटरी फीलिंग्स भी है मूवी के बारे में, बट ये पता है कि ये अपने आप में एक ब्रांड है, सबसे रिलेट करता है, तो बस fingers cross, waiting for the release.
Ishita,
मैंने कहीं पढ़ा था, I am a star, I am waiting for the world to know it. तो हाँ, सो I hope Pyaar Ka Punchnama 2 के बाद this dream realises and वो एवेन्यूज खुले।
वाह। फाइनली कार्तिक।
मैं बस ये चाहता हूँ कि ये फिल्म पैसे कमाए। I want this film की to work for Kumar ji, for Abhishek, for Luv sir, because they have invested a lot of time and a lot of money. तो वो चीज़ इन्वेस्ट जो की है, वो चीज़ का मतलब उसका कुछ रिवॉर्ड भी मिले।
मैं ये कहना चाहूँगी कि मैं करीबन 35 साल से सिनेमा के बारे में लिखती हूँ, बहुत सारे हर जनरेशन के एक्टर्स को मिलती हूँ, बहुत स्ट्रगलर्स को, बहुत न्यू कमर्स को मैंने देखा है। आप लोग जितने सुलझे हुए यंगस्टर्स मैंने आज तक नहीं मिली।
Thank you so much, it means a lot ma'am.
एक, आप लोग सब बहुत सुलझे हुए हो। दूसरा, आप लोग सबके सेल्फ असेसमेंट जो है वो बिल्कुल रियलिस्टिक है, आप आसमान पे नहीं उड़ रहे हो, जिसको सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा एज अ पेरेंट। और तीसरा, आप लोग सबके बीच में सचमुच पॉजिटिव वाइब्स है और कोई अंडर करंट्स मुझे तो नहीं दिख रही है, और सैडली मुझे कुछ रोमांटिक सिग्नल्स भी नहीं दिख रहे हैं,
और हम सच्चे बच्चे भी हैं।
रोमांस,
क्योंकि थोड़ा सा भी आंख मिचौली होता तो हम तो पकड़ लेते।
कैरेक्टर में।
हाँ, हो सकता है अभी बाहर निकल कर आप लोग कहोगे कि उसको क्या पता।
हमने एक्चुअली फिल्म जी है।
नहीं नहीं,
It means a lot ma'am, it means a lot.
चलिए, तो आप लोगों को इस बार जब ये पिक्चर रिलीज हो, जो जो खामियां आपने या जो जो मिस्टेक्स की है अपने खुद के प्रमोशन के लिए, अपने करियर के लिए, उस पर पूरी जान लगा दो और इस बार let everybody know that you are a star.
Release होती है।
Yes,
Thank you ma'am. Thank you
Thank you.
thank you.
ma'am, thank you.
तो अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी एक नई कहानी और कुछ नए किरदारों के साथ। सुनना ना भूलिएगा बिग टॉकीज अब नए समय पर हर संडे शाम 6 से 7। Till then, keep smiling and keep listening to 92.7 Big FM.
92.7 big FM पर आप सुन रहे हैं बिग टॉकीज, मशहूर फिल्म क्रिटिक और ऑथर भावना सोमाया के साथ।